Hello friend, welcome back to Speed Up Academy. This is Rahul Sonkar from IIT Roorkee और मैं आज के सामने लेके आया हूं कंप्यूटर साइंस का cut off, means top 10 IITs में, टॉप 10 IITs में कंप्यूटर साइंस का कितना कट ऑफ जाता है, आज हम इस बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, हम इस चैनल पे, हमारा ये नया चैनल है, हम इस चैनल पे आपको JoSAA counselling से रिलेटेड एक एक चीज को update daily to daily update करते रहते हैं, ठीक है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दोस्तों हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि बेल आइकन अगर नहीं हिट किए होंगे तो जो भी हम नोटिफिकेशन या कोई भी अपडेट करेंगे JoSAA रिलेटेड वो आप तक नहीं पहुंच पाएगा। तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिए, रेड कलर का होगा आइकन, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे जो भी हमारा अपडेट हो डे टू डे वो आप तक पहुंचता रहे, ठीक है। तो चलिए अब हम अपनी इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज की सेशन में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो कंप्यूटर साइंस का टॉप 10 IITs में कितना ओपनिंग रैंक और क्लोजिंग रैंक कितना है, इस बारे में डिस्कस करेंगे। मीन्स की कितने रैंक पे आपको टॉप 10 IITs में कौन सा IIT में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाएगा। तो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग ब्रांच का नेम का शॉर्ट फॉर्म होता है CSE, ठीक है दोस्तों, शॉर्ट फॉर्म होता है CSE, computer science engineering, जिसमें हम लोग देखेंगे ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक। और ये जो मैं देख रहा हूँ ये टॉप 10 IITs की बात कर रहा हूँ, टॉप 10 IIT की बात मैं कर रहा हूँ। जो अभी न्यू IIT है उनमें तो काफी नीचे रैंक तक मिल जाती है बड़े आराम से, लेकिन मैं जो न्यू IIT है उनको रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि अभी वो न्यू जस्ट अभी 2016-15 में ओपन है। तो जो 2015 या 2016 में जो IIT new IIT open है, मैं उनको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप उसमें CS branch लीजिए। अपनी अच्छी रैंक के बावजूद अगर उसमें चले जाते हैं, इससे अच्छा आप मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल या ECE branch या IT branch, अगर कंप्यूटर साइंस की बात देखा जाए तो ECE branch की काफी इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, इसकी भी काफी वो है। तो आप रेदर देन कि आप किसी न्यू IIT में जो 2016 में बना हुआ है उसमें जाने से अच्छा है कि आप इन कॉलेज में ECE branch ले लें। क्यों? क्योंकि देखिए जो हमारी न्यू IIT है उसमें अभी कोई भी एक भी बैच पास आउट नहीं हुआ है, ठीक है। जो हमारी न्यू IIT है उसमें कोई भी एक भी बैच पास आउट नहीं हुआ है, तो उसका प्लेसमेंट हमें नहीं पता है, उसकी NIRF rank नहीं है, ठीक है। उस कॉलेज को हम ये एस्टिमेट नहीं लगा पा रहे हैं कि वो कितना अच्छा है और उसका पैकेज कितना जाएगा, क्योंकि अभी तक तो उसके स्टूडेंट खुद थर्ड ईयर फाइनल ईयर में है, ठीक है। 2016 में जो ओपन हुआ है थर्ड ईयर में होंगे, जो उनका सबसे पहला बैच होगा, या फाइनल ईयर में होंगे, ठीक है। तो उस कॉलेज को मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, आप उसको मत लीजिएगा। जो न्यू IIT 4-5 new IIT बनी हुई है, बीच वाले जो IIT है उनको आप ले सकते हैं, वो अच्छी है, ठीक है। तो आज जो हम डिस्कस करने वाले जो टॉप 10 IIT है, जो कि सबसे पहले जो 6 ओल्ड IIT आती है वो तो बेस्ट टू बेस्ट है। उसके बाद कुछ और IIT है जो मिड IIT जिसको बोलते हैं, बीच में जो आई थी वो है, और जो न्यू एकदम है उसकी तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए, सबसे पहला IIT आईआईटी बॉम्बे CS का टॉप मोस्ट आईआईटी है, जहां पे सबसे हाई रैंक वाले को स्टूडेंट को ही उसमें मिलता है। जो भी बंदा आईआईटी की प्रिपरेशन करने जाता है, सबसे पहले उसके माइंड में एक ही चीज होता है, आईआईटी बॉम्बे का सीएस। आईआईटी बॉम्बे का सीएस। सबसे पहले आपको एक चीज आपको क्लियर होना चाहिए कि आप ब्रांच वाइज जाएंगे या कॉलेज वाइज जाएंगे। देखिए, इसमें मैं सजेस्ट आपको ये कर सकता हूं कि अगर आपकी रैंक अच्छी आई है, मीन्स कि आपकी रैंक मान लीजिए 2000 3000 आई हुई है, 2000 3000 1000, मतलब कि अगर 1000 के अंदर आए तो पहले तो सीएस चूज करिए। 6 ओल्ड आईआईटी है, उनमें टॉप 10 आईआईटीज में अगर आपका बिलो 1000 रैंक है तो आपको सोचना ही नहीं है, आपको चुपचाप सीएस ब्रांच को चूज कर लेना है ये टॉप 10 आईआईटीज में। अगर आपकी रैंक 1000 से लेके 5000 के बीच में है, 1000 से लेके एक कोई किसी मान लीजिए 2000 3000 4000 रैंक है, तो वो क्या कर सकता है कि मतलब और भी जो बीच वाले आईआईटी हैं उनमें सीएस या इनमें ईसी ट्राई कर सकता है, ठीक है। लेकिन जिनकी रैंक खराब है, जैसे जिनकी रैंक 8000 10,000 है, जिनकी रैंक 8000 10,000 है, उनको कॉलेज वाइज जाना चाहिए। जैसे कि अगर आपकी 10,000 रैंक है तो मैं कहूंगा कि आपको इसमें कोई केमिकल वेमिकल मिलने से अच्छा कि आपको आईआईटी अच्छा खासा आईआईटी बॉम्बे, दिल्ली या खड़गपुर, आईआईटी मद्रास, आईआईटी कानपुर, आईआईटी रुड़की में अगर आपको मेटलर्जी या ऐसा कुछ ब्रांच मिल जाता है वो ज्यादा बेटर है। मतलब अगर आपकी अच्छी मतलब टॉप रैंक पे है तब तो सीएस चुपचाप चूज करिए। अगर आप एवरेज रैंक पे, बीच वाले रैंक पे है तो आप सीएस, उसके बाद ईसी, उसके बाद मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, इन सब ब्रांच के लिए जा सकते हैं। लेकिन आपकी जब सबसे खराब है, अगर बहुत खराब रैंक है, 8000 10,000 11,000 रैंक है, तो आप कॉलेज वाइज जाइए, सबसे जो टॉप कॉलेज है उस पर उसको प्रेफरेंस दीजिए। लेकिन अच्छी रैंक है तो ब्रांच वाइज जाइए, ठीक है। मैं ये सजेस्ट करूंगा, बाकी आपकी मर्जी, आप कॉलेज वाइज जाना चाहते हैं या ब्रांच वाइज जाना चाहते हैं, ठीक है। तो आईआईटी बॉम्बे सबसे टॉप मोस्ट सब स्टूडेंट का एक ही सपना होता है कि भाई मुझे आईआईटी बॉम्बे में सीएस चाहिए, उसी हिसाब से वो तैयारी करता है, ठीक है। तो आईआईटी बॉम्बे में सीएस की जो कट ऑफ होती है, कट ऑफ मींस की ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक की बात करूं, ये आपका ओपनिंग रैंक है। पहले मैंने ओपनिंग रैंक लिख रखा है, फिर बाद में क्लोजिंग रैंक लिख रखा है, ठीक है। ये आपका हो गया ओपनिंग रैंक एंड ये closing rank, opening rank and closing rank. अगर बात करूं आईआईटी बॉम्बे की तो ओपनिंग रैंक फर्स्ट है, मतलब फर्स्ट, और 59 इसकी क्लोजिंग रैंक है, मतलब जिसकी 60 रैंक आई हुई है। और ये जो डेटा है ये 2018 का है, 2018 का डेटा ये मैंने लिया हुआ है। और ये मैंने जोसा पे सीट में क्या बोलते हैं उसमें जो राउंड दिए हुए हैं, राउंड 1 से लेकर राउंड 7 तक सारी चीज को मैं एकदम अच्छे से एनालिसिस करने के बाद ही ये डेटा आपके सामने प्रेजेंट किया हूँ। तो आईआईटी बॉम्बे की जो ओपनिंग रैंक है 1 एंड क्लोजिंग रैंक 59, मींस अगर जिसकी 60 रैंक आई है आईआईटी में, सॉरी जेईई एडवांस में जिसकी AIR 60 rank है, उसको भी आईआईटी बॉम्बे का सीएस नहीं मिला है। 60 रैंक होने के बावजूद भी आईआईटी बॉम्बे का सीएस नहीं मिला है।
आईआईटी दिल्ली की बात करूं तो इसकी ओपनिंग रैंक 3 है और क्लोजिंग रैंक 100 है। अगर बात करूं आईआईटी खड़गपुर की तो ओपनिंग रैंक 92 है और क्लोजिंग रैंक 272, ठीक है, 272 है। आईआईटी मद्रास की बात करूं तो 51 opening rank and 200 closing rank है। आईआईटी कानपुर की बात करूं तो 103 ओपनिंग रैंक और 213 क्लोजिंग रैंक है। 103 ओपनिंग रैंक और 213 क्लोजिंग रैंक है। आईआईटी रुड़की में 278 ओपनिंग रैंक और 416 क्लोजिंग रैंक, मीन 416 पे सीएस ब्रांच बंद हो गई थी आईआईटी रुड़की में। आईआईटी गुवाहाटी में 333 ओपनिंग रैंक है और 554 क्लोजिंग रैंक है। आईआईटी हैदराबाद 445 ओपनिंग रैंक और 777 777 777 ये आपकी क्लोजिंग रैंक है। IIT BHU 527 opening rank and closing rank. Last one, last but not least, IIT Indore 806 opening rank और 1264 क्लोजिंग रैंक। मतलब आपकी अगर 1000 के बाहर रैंक आती है तो आप भूल जाइए कि इन टॉप 10 आईआईटी में आपको सीएस मिलेगा। अगर आपकी रैंक 1000 के ऊपर आई है, कभी कभी चांसेस होता है जैसे आईआईटी इंदौर में इस बार शायद 1264 मिल गया, नहीं जनरली 1000 के अंदर ही बंद हो जाता है। इन टॉप 10 आईआईटी में सीएस ब्रांच 1000 रैंक के अराउंड में बंद हो जाता है। मतलब अगर आपकी रैंक 1000 के अंदर है तो ही चांस है कि इन टॉप 10 आईआईटी में आपको सीएस मिले। अगर आपका इंटरेस्ट है इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, केमिकल या फिर जो भी आपका अगर जो ब्रांच अगर आपका जो फेवरेट है, मतलब पसंदीदा होता है, कुछ लोग होते हैं मुझे भाई मैकेनिकल ही चाहिए, कुछ लोग होते हैं मुझे भाई इलेक्ट्रिकल ही चाहिए। तो अगर आपके अंदर ऐसा है तो आप अपनी ब्रांच को चूज कीजिए और जो भी आईआईटी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। लेकिन अगर मैं प्लेसमेंट वाइज बात करूं तो प्लेसमेंट वाइज सबसे अच्छी ब्रांच होती है सीएस, क्योंकि सीएस का बहुत हाई पैकेज जाता है। इवन की अगर मैं आईआईटी बॉम्बे, रुड़की इन सब की बात करूं, आईआईटी बॉम्बे, रुड़की, दिल्ली या 6 ओल्ड आईआईटी, आईआईटी रुड़की, आईआईटी कानपुर, इनकी जो मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल की जो भी पैकेज जाता है उससे ज्यादा तो IIT IIT Hyderabad, Indore, IIT Guwahati का सीएस का उससे ज्यादा हाई पैकेज जाता है। मतलब सीएस का डिमांड हर जगह है। इन 10 आईआईटी नहीं, इससे जो नीचे भी आईआईटी मिड वाले आईआईटी हैं उनकी भी सीएस का जो प्लेसमेंट है काफी हाई जाता है। एनआईटी में भी टॉप 10 एनआईटी का भी मैं इस तरह बना दूंगा, टॉप 10 एनआईटी का भी सीएस ब्रांच काफी हाई जाता है कंपेयर टू अगर मैं एनआईटी की बात करूं, एनआईटी में जो टॉप 10 है या पहले दूसरी तीसरी रैंक वाली एनआईटी है, उनका सीएस ब्रांच बहुत सारे आईआईटी के अदर ब्रांच को पीछे कर देता है। जैसे ट्रिपल IT Delhi वाला हो गया, ठीक है, कुछ ट्रिपल IT में ऐसी ऐसी सीएस ब्रांच जो ट्रिपल IT में IT branch है वहां पे इतना अच्छा खासा पैकेज जाता है कि इवन आप 6 ओल्ड आईआईटी में अगर आप अदर ब्रांच लिए जैसे केमिकल और मेटलर्जी, इनसे ज्यादा पैकेज उन लोग पाते हैं। ठीक है, तो ये मैं पैकेज के रिगार्डिंग CS में आपको एडवाइस करूंगा, अगर आप प्लेसमेंट के रिगार्डिंग जा रहे हैं तो आप CS लीजिए, ठीक है। और बाकी अगर आपका कोई ब्रांच, स्पेसिफिक ब्रांच पसंद हो तो आप उसे ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इसमें मैंने क्या डिस्कस कर लिया, मतलब कंप्यूटर साइंस का ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक, आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं अलग अलग आईआईटी वाइज भी वीडियो डालने वाला हूँ, जस्ट कि आईआईटी बॉम्बे में कितनी सीट है, कितनी ब्रांच है और कितनी ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक है। ऐसे ही IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Roorkee, सारे आईआईटी का, सारे एनआईटी का और जीएफटीआई और ट्रिपल आईटीज का भी मैं कोशिश करूंगा सबका एक एक वीडियो डालूं, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज दोस्तों लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को जरूर जरूर हिट कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय।